Hello friends, welcome to my channel allaboutjobs में। फ्रेंड्स, HAL यानी कि Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से एक बहुत ही अच्छे रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 150 है। फ्रेशर्स इसके लिए कम्प्लीटली एलिजिबल है। कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं रखा गया है, कोई भी एग्जामिनेशन नहीं रखा गया है, डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। ऑल ओवर इंडिया किसी भी स्टेट से आप लोग बिलोंग करते हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं Official Notification की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका Official Notification जो आप लोग देख पा रहे हो कि Hindustan Aeronautics Limited की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी निकल के आया है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं वैकेंसी और eligibility criteria के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है टेक्नीशियन अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 80 निकल के आया है। नेक्स्ट है ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 70 है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं कौन सा डिसिप्लिन इसके लिए एलिजिबल है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 50 वैकेंसी है और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए 50 वैकेंसी है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 2 वैकेंसी है और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए 2 वैकेंसी है। नेक्स्ट है मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 8 और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए 15 वैकेंसी है। नेक्स्ट है सिविल वालों के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 2 और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए 3 वैकेंसी है। नेक्स्ट है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस वालों के लिए 6 और टेक्नीशियन अप्रेंटिस वालों के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं रखा गया है। नेक्स्ट है एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 2 और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए कोई भी वैकेंसी नहीं रखा गया है। और लास्ट है कमर्शियल एंड कंप्यूटर प्रैक्टिसिंग के लिए, जिसमें ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए कोई वैकेंसी नहीं है, बट टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए टोटल 10 वैकेंसी है। कुल मिला के ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए 70 वैकेंसी निकल के आया है और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए टोटल 80 वैकेंसी निकल के आया है। टोटल 150 वैकेंसी निकल के आया है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करते हो तो उस केस में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग electronics and communication engineering, electrical and electronics engineering, mechanical engineering, civil engineering, computer science engineering और एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में से 4 साल का बी बी टेक कंप्लीट की हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करते हो तो उस केस में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग electronics and communication engineering, electrical and electronics engineering, mechanical engineering, civil engineering, commercial and computer practising, इन सब में से अगर आप लोग 3 साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो।
नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग आपकी बी बी टेक और डिप्लोमा 2019, 20 और 21 पे पास आउट किए हो तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो। जो लोग 2019 से पहले पास आउट किया है वो लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर आप लोग आपके बी बी टेक और डिप्लोमा पे फाइनल ईयर पे हो तो भी आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो फ्रेंड्स, एज लिमिट यहीं पे 18 ईयर्स लेके 24 ईयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms age relaxation मिल जाएगी। जैसे S C S T candidate के लिए 5 साल का, ओ बी सी कैंडिडेट के लिए 3 साल का और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए 10 ईयर्स का एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग इसके पहले कोई भी अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो। उसके साथ अगर आपके पास मिनिमम 1 साल का एक्सपीरियंस है या तो 1 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो भी आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपके बी बी टेक और डिप्लोमा में जितना भी परसेंटेज ऑफ मार्क्स है उसके बेसिस पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट होने के बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी और आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन HAL Hyderabad पे होगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं स्टाइपेंड के बारे में। तो फ्रेंड्स, ग्रेजुएट अप्रेंटिस वालों के लिए स्टाइपेंड 9000 पर मंथ मिल जाएगी और टेक्नीशियन अप्रेंटिस वालों के लिए स्टाइपेंड 8000 पर मंथ मिल जाएगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स, एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसमें अप्लाई करने के लिए फर्स्ट आपको M H R D NATS portal पे जाके रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको उसी पोर्टल में से अप्लाई करना होगा। जब आप लोग M H R D NATS portal पे रजिस्ट्रेशन करोगे तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक 16 डिजिट का एनरोलमेंट आईडी मिल जाएगी। वो आईडी और पासवर्ड लेके आपको नेट्स पोर्टल पे लॉगिन करना होगा और लॉगिन करने के बाद वहाँ पे एक एस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट मेनू ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको क्लिक करके फाइंड एस्टेब्लिशमेंट ऑप्शन को चूज करना होगा और उसके बाद आपके सामने दो तरीके का ऑप्शन ओपन हो जाएगी, जिसमें आपको search by establishment name option को चूज करना होगा और उसमें आपको टाइप करना होगा Hindustan Aeronautics Limited हैदराबाद। ये टाइप करने के बाद आपको सर्च ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने पोस्ट का डिटेल्स ओपन हो जाएगी और इसमें अप्लाई करने के लिए आपको उसके राइट साइड में एक अप्लाई ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको दोबारा click here to apply option पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपका एप्लीकेशन फॉर्म सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये है इसका details application procedure. Next friends, इसमें आपका अप्रेंटिसशिप का ड्यूरेशन 1 ईयर तक रहेगी और इसमें आपका जॉब लोकेशन हैदराबाद में रहेगी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो friends, online application form start हो चुकी है 7 जनवरी 2022 से और Online Application Form सबमिशन के लिए लास्ट डेट रखा गया है 19 जनवरी 2022। उसके अलावा अगर आप लोग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए शॉर्टलिस्ट होते हो तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एग्जैक्ट डेट, टाइमिंग और वेन्यू आपको ईमेल आईडी के थ्रू पे सेंड कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और वीडियो का डिटेल्स में इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ या तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर देता हूँ। तो अभी के अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।